कि दिल्ली दौरे पर मुख्यमंत्री bhajanlal sharma आज रहने वाले हैं।
सुबह ग्यारह से लेकर आठ बजे तक rising rajasthan रोड शो भी होगा। सम्मेलन के दूसरे दिन आपको बता दें कि राज्य सरकार का प्रतिनिधिमंडल भी मीटिंग करेगा।
कई देशों के राजदूत और राजनयिकों के साथ राउंड टेबल मीटिंग होगी। बैठक में राजस्थान सरकार निवेश को लेकर जानकारी देगी। तो आपको बता दें कि आज दूसरा दिन है जहां rising rajasthan को लेकर आज भी रोड शो किया जाएगा। कई देशों के राजदूत और राजनयिकों के साथ राउंड टेबल मीटिंग आज होनी है।
तो दिल्ली दौरे पर मुख्यमंत्री bhajanlal sharma है। कल भी आपको बता दें कि राजस्थान के इन्वेस्टर समिट में खास तौर पर जो rising rajasthan को लेकर आयोजित किया गया था उसमें शिरकत की थी, तमाम इन्वेस्टर्स से बातचीत की थी, संबोधित किया था और बताया था किस तरह से प्रदेश के अंदर संभावनाएं हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो टूरिज्म हो। और आज जाहिर तौर पर उन तमाम संभावनाओं संभावनाओं के साथ आकर्षित करने की कोशिश भी निवेशकों को लेकर होगी मुख्यमंत्री की।
मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने कल संबोधित करते हुए कार्यक्रम को बोला कि हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं राजस्थान की समृद्धि विकास के लिए, ये मान सकते हैं कि आने वाले दो हज़ार पच्चीस तक अर्थव्यवस्था दुगनी की जा सकती है। और इसको लेकर आज दूसरा दिन है जहां राज्य सरकार मीटिंग करेगी। कई देशों के राजदूतों और राजनयिकों के साथ ये राउंड टेबल मीटिंग है, यानी कि राउंड टेबल मीटिंग में आप मान सकते हैं कि पॉजिटिव संकेत आ सकते हैं, सकारात्मक दृष्टिकोण के जरिए rising rajasthan की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई पड़े, क्योंकि तीन दिवसीय ये कार्यक्रम है जो कि दिसंबर में होना है।
चलिए बढ़ते आगे। जयपुर से बड़ी खबर आ रही है। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस आज है और ऐसे में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री वृद्धजनों का सम्मानित करेंगे।
वृद्ध कल्याण सांस्कृतिक कला में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले होंगे सम्मानित। स्वयंसेवी संस्थाओं को मंत्री अविनाश गहलोत सम्मानित करेंगे। ओ टी एस जयपुर में ग्यारह बजे से यह कार्यक्रम शुरू होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस आज और इसको लेकर जयपुर में आज कार्यक्रम आयोजित किया गया। ग्यारह बजे से शुरू होगा यह कार्यक्रम ओ टी एस जयपुर में।
तो राजधानी जयपुर से बड़ी खबर है, वृद्धजनों को सम्मानित करने का काम आज मंत्री अविनाश गहलोत करेंगे। चूंकि आज है अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, महत्वपूर्ण योगदान देने वाले वृद्धजन सम्मानित आज होंगे। खुद अविनाश गहलोत यानी कि जो कैबिनेट मंत्री हैं, वृद्धजन को सम्मानित करने का काम करेंगे। वो वृद्धजनों ने समाज में अपना योगदान दिया है। आज अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के खास मौके पर राजधानी जयपुर में भी कार्यक्रम का आयोजन है, जिसमें कैबिनेट मंत्री अविनाश गहलोत शिरकत करने वाले हैं।
और चलिए बड़ी खबर की तरफ रुख करते हुए बताते चले कि कांग्रेस का आज प्रदेशव्यापी विरोध प्रदर्शन है। सभी जिलों में कांग्रेस विरोध करेगी।
नौ महीने नौ समस्या की थीम पर कलेक्टर को ज्ञापन भी सौंपा जाएगा। तो एक बड़े प्रदर्शन की तैयारी यहां पर कांग्रेस ने की है। आज पूरे प्रदेश के अंदर कांग्रेस जोरदार हल्ला बोल करेगी। सभी जिलों में कांग्रेस का यह प्रदर्शन आपको देखने को मिलेगा। नौ महीने नौ समस्या की थीम पर कलेक्टर को ज्ञापन भी कांग्रेस कार्यकर्ता सौंपते हुए नजर आएंगे। नौ महीने यानी कि मौजूदा सरकार के नौ महीने और उसमें किस तरीके से नौ समस्या अभी भी बनी हुई है, उसी की थीम पर ये एक बड़ा विरोध प्रदर्शन आज कांग्रेस करने जा रही है।
आपको बता दें कि इसके पहले भी कांग्रेस की तरफ से कई विरोध प्रदर्शन किए गए हों, चाहे वो किसानों के हित के लिए हो, चाहे वो एम एस पी के लिए हो, चाहे वो बाढ़ से प्रभावित एरियाज में हो, पानी की किल्लत को लेकर हो, बिजली की किल्लत को लेकर हो, या फिर कांग्रेस का एक विंग की बात करें एन एस यू आई, उसको चुनाव को लेकर हो यूनिवर्सिटी में, तो आज भी नौ महीने में नौ थीम को लेकर कांग्रेस का जोरदार प्रदर्शन।
भजनलाल सरकार में कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे को लेकर हर दिन नया मोड़ सामने आ रहा है
रविवार को कैबिनेट की बैठक में किरोड़ी लाल मीणा शामिल हुए तो यह माना गया कि अब मीणा की नाराजगी खत्म हो गई है, लेकिन किरोड़ी लाल मीणा ने एक बार फिर साफ कर दिया है।
कि वो अपने इस्तीफे के फैसले पर अभी भी अटल हैं।
किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे पर सस्पेंस बरकरार। इस्तीफे की बात पर फिर बोले किरोड़ी लाल, इस्तीफे का फैसला बरकरार। वक्त बीतता जा रहा है, लेकिन डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे को लेकर शुरू हुआ सस्पेंस है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। रविवार को जब किरोड़ी लाल मीणा ने कैबिनेट की बैठक में हिस्सा लिया तो लगा कि सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन सोमवार को उन्होंने एक बार फिर अपने नए बयान से सबको चौंका दिया। किरोड़ी ने साफ किया कि उनके इस्तीफे का फैसला अभी भी बरकरार है। इतना ही नहीं, उन्होंने मुख्यमंत्री से इस्तीफा स्वीकारने की गुजारिश भी की।
मेरा इस्तीफा बरकरार है, इस्तीफे पर अड़िग हूँ। मुख्यमंत्री जी से बार बार निवेदन कर रहा हूँ और आपके जरिए फिर मुख्यमंत्री जी से निवेदन कर रहा हूँ कि मेरा इस्तीफा स्वीकार कर लो। मैंने नैतिकता के नाते इस्तीफा दिया है, इसलिए पुनः आग्रह है मुख्यमंत्री जी से मेरा इस्तीफा स्वीकार करने की कृपा करें।
रविवार को कैबिनेट की बैठक में शामिल होने के बाद भी डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा सफाई देते नजर आए थे। उनका कहना था कि प्रदेशाध्यक्ष के कहने पर वे मीटिंग में शामिल हुए थे। इतना ही नहीं, उन्होंने एक विधायक के तौर पर बैठक में शामिल होने की बात कही थी। इस बाबत जब प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ से बात की गई तो वे गोलमोल जवाब देते नजर आए। उनका कहना था कि सब अपना काम कर रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
हम सब समझ रहे हैं, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। सब काम कर रहे हैं, जन सेवा के लिए समर्पित है सब लोग और किरोड़ी लाल जी भी काम कर रहे हैं, बैठकों में भी बैठे हैं, आपने खुद ने देखा है।
डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा एक तरफ इस्तीफे पर अडिग रहने की बात कह रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ वे सरकारी बैठकों में भी शामिल होने के साथ आपदाग्रस्त इलाकों का दौरा करते नजर आए थे। ऐसे में कंफ्यूजन बड़ा भारी है। अब देखना होगा कि सरकार और डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के बीच चल रहा आंख मिचोली का एक खेल कब तक जारी रहेगा। जयपुर से News अठारह Rajasthan के लिए रोशन शर्मा की रिपोर्ट।
और इधर प्रदेश में उपचुनाव से पहले कांग्रेस फुल कॉन्फिडेंस में है। प्रदेश की सभी सातों सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी की जा रही है।
इतना ही नहीं, सातों सीटों पर जीत का दावा भी कांग्रेस कर रही है।
उपचुनाव से पहले फुल कॉन्फिडेंस में कांग्रेस। कांग्रेस का सभी सात सीटें जीतने का दावा। हरियाणा में भी जीत का जताया भरोसा। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि नवंबर में प्रदेश की सात सीटों पर उपचुनाव हो सकते हैं, लेकिन इससे पहले कांग्रेस को पूरा भरोसा है कि वो सभी सीटें जीतने वाली है। कांग्रेस का कहना है कि हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है और उसका फायदा पार्टी को उपचुनाव में मिलेगा।
राजस्थान में कांग्रेस अब उपचुनाव की तैयारियों में मिशन मोड पर जुटने वाली है। हरियाणा चुनाव में लगने के बाद में प्रदेश के नेताओं को लग रहा है कि हरियाणा चुनाव में कांग्रेस सरकार बनाएगी और उसका असर उनको राजस्थान के उपचुनाव में भी देखने को मिलेगा। कांग्रेस यहां पर इतनी कॉन्फिडेंट नजर आ रही है कि वो सातों सीटों पर चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। हालांकि प्रदेश अध्यक्ष का मानना है कि आखिरी फैसला आला कमान का होगा, लेकिन उनकी टीम सभी सातों सीटों पर लगी हुई है। प्रदेश में पिछले नौ महीने में जो सरकार की स्थिति रही है, मंत्रियों का आपस में टकराव रहा है, विधायकों की स्थिति रही है, जनता जिन मुद्दों पर परेशान रही है, उन तमाम चीज़ों को लेकर के वो सरकार का घेराव करेंगे।
कांग्रेस का साफ कहना है कि प्रदेश की सभी सात सीटों पर जीत की तैयारी चल रही है। हालांकि गठबंधन के सवाल पर प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि आलाकमान जो भी फैसला करेगा वो मंजूर होगा। हालांकि उन्होंने प्रदेश सरकार पर पिछले नौ महीनों में कोई काम न करने का आरोप लगाया।
bjp तो पहले ही हार मान चुकी है, वो तो कह रही है हमारी तो एक सीट आए तो ठीक है, ना आए तो हमारी सेहत में क्या फर्क पड़ता है। और ये बात भी ठीक है, उनकी अगर सात में से जीरो होता है तो भी सरकार तो उन्हीं की है, इसलिए वो संतोष कर रहे हैं, हम संतोष नहीं कर रहे हैं। हम तो छह तो हमारी है ही है, bjp की नहीं है तो हमारी है वो तो, और एक भी हम जीतेंगे, यानी सातों की सातों सीटें हम जीत रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
कांग्रेस को भरोसा है कि उपचुनाव में कांग्रेस सभी सात सीटें जीतने वाली है। गठबंधन का फैसला आलाकमान पर छोड़ दिया गया है, लेकिन जब तक गठबंधन का फैसला नहीं होता तब तक कांग्रेस नेता अकेले दम पर जीतने का दावा कर रहे हैं। हालांकि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने आर एल पी और माकपा के साथ गठबंधन किया था और एक सीट पर बी ए पी प्रत्याशी को समर्थन दिया था।
गठबंधन का फैसला ऊपर वाले करते हैं, हम तो सातों जगह तैयारी कर रहे हैं कांग्रेस की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के नाते और वर्कर के नाते।
गठबंधन का फैसला ऊपर से होता है। गठबंधन का जो भी फैसला अगर वो करते हैं तो पार्टी हाईकमान का फैसला होता है, उसको मानते हैं, कोई इग्नोर कर ही नहीं सकता, कोई न मानने की बात कर ही नहीं सकता। आज की तारीख में हम सातों जगह कांग्रेस के मंडलों में, ब्लॉकों में हमारी कार्यकारिणी बना दी है, वहां पर प्रचार कर रहे हैं, ऑब्जर्वर हमने लगा दिए हैं, वो जा रहे हैं, हमारे एम पी कैंडिडेट्स तमाम लोग जो है वो लगे हुए हैं।
राजस्थान की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। इनमें अलवर, रामगढ़, झुंझुनू, दौसा, देवली, उनियारा, खींवसर, चौरासी और सलूम्बर शामिल है। हालांकि चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि नवंबर तक चुनाव प्रक्रिया पूरी की जा सकती है। एक और कांग्रेस मानकर चल रही है कि उपचुनाव में उसकी तैयारी मजबूत है, तो दूसरी ओर हरियाणा में बेहतर नतीजों की उम्मीद भी है। ऐसे में आगामी चुनाव में नवंबर से पहले सियासत क्या क्या बदलाव दिखाती है, ये देखने वाली बात होगी।
लोकसभा चुनाव में जिस तरह से कांग्रेस को जीत मिली और पिछले जो विधानसभा चुनाव में कांग्रेस जो महंगाई से राहत का विजन लेकर के आई थी, इन तमाम मुद्दों को लेकर के न केवल ये चुनाव लड़ेंगे बल्कि जीतेंगे भी। अब देखना ये होगा कि कांग्रेस के इन दावों का कितना असर इन चुनावों के अंदर नजर आता है। कैमरा पर्सन शेर सिंह के साथ में अरबाज अहमद, न्यूज़ एटीन के लिए जयपुर से।
उधर
शाहपुर से बड़ी खबर की तरफ, जहां बेवाड़ पर पथराव का मामला सामने आया। आज जहाजपुर में हिंदू संगठनों का इसको लेकर महापड़ाव है।
जलझूलनी एकादशी पर बेवाड़ पर पथराव हुआ था। पंद्रह दिन से भगवान का बेवाड़ मंदिर नहीं पहुंच पाया। सोलह सूत्री मांगों को लेकर प्रदर्शन आज किया जाएगा। महापड़ाव को लेकर पुलिस और प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। लगातार पूरे मामले की मॉनिटरिंग भी की जा रही है। तो शाहपुरा से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।
सोलह सूत्रीय मांगों को लेकर ये प्रदर्शन करेंगे। बेवाड़ पर पथराव को लेकर हिंदू संगठनों का महापड़ाव पंद्रह दिनों से पड़ाव पहुंचा नहीं है अपने सुरक्षित स्थान पर, उसको लेकर हिंदू संगठनों का पंद्रह दिन से प्रदर्शन चल रहा है। सोलह सूत्रीय मांगों को लेकर हिंदू संगठनों का महापड़ाव आज होगा। पूरे मैटर पर, पूरे मामले पर मॉनिटरिंग, निगरानी रखी जा रही है।
तो महापड़ाव को लेकर पुलिस और प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। मॉनिटरिंग तो पुलिस कर ही रही है, पुलिस जाब्ता भी तैनात है। पंद्रह दिन से भगवान का बेवाड़ मंदिर नहीं पहुंचा है। जल झूलनी एकादशी पर बेवाड़ पर आपको याद हुआ होगा पथराव हुआ था और इसी मामले को लेकर नाराजगी जाहिर करने के लिए आज जहाजपुर में हिंदू संगठन महापड़ाव करने जा रहे हैं। बड़ी खबर शाहपुरा से, जहां पर बेवाड़ पर पथराव के मामले में आप बताएं कि आज हिंदू संगठन महापड़ाव करेंगे। ऐसे में पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है।
अब देखना होगा कि पंद्रह दिनों से महापड़ाव को लेकर आगे बढ़ रहे हिंदू संगठन क्या सोलह सूत्रीय मांगों को लेकर जो प्रशासन है वो इनकी मांगों को मानता है और आज ये प्रदर्शन खत्म करके क्या आगे बढ़ते हैं ये बेवाड़ को लेकर।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। कोटा श्री गंगानगर ट्रेन एक सिरफिरे ने जमकर इसमें तोड़फोड़ की उत्पात मचाया है।
हंगामा, तोड़फोड़ और उत्पात मचाने की लाइव तस्वीरें सामने आ चुकी हैं। सिरफिरे ने अग्निशमन यंत्र से वार कर ए सी कोच के दरवाजे, खिड़की और वॉश बेसिन के शीशे तोड़ दिए हैं।
तस्वीरें भी आपके सामने, जहां पर देखिए किस तरीके से तोड़फोड़ हुई है और कुछ ही देर में सिरफिरे ने कोच को कबाड़ बनाकर रख दिया। घबराए सहमे कई यात्री अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर छिपते हुए नजर आए हैं, भागते हुए नजर आए हैं। देखिए किस तरीके से वहां पर लोग भागते हुए नजर आए और उसके बाद उसे पकड़ा भी गया है, जो वो यहाँ पर माफी भी मांग रहा है। कोच के बिगड़े हालात देखकर कई यात्री इस सिरफिरे को रोकने की कोशिश भी करते हुए नजर आए।
लेकिन यह सिरफिरा उल्टा यात्रियों को मारने पर आमदा हो गया। बाद में एकजुट हुए यात्रियों ने जैसे तैसे सिरफिरे को पकड़ लिया और काबू में किया और आर पी एफ पुलिस को सूचना दी। यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। रेलवे यात्रियों की सुरक्षा पर भी कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं।
तो कोच जो पूरा कबाड़ बना हुआ नजर आ रहा है आपको, जगह जगह शीशे टूटे हुए नजर आ रहे हैं। ये दरअसल एक सिरफिरे की करतूत है।
अरे कोई नहीं आएगा, रहने दो तू।
सिरफिरे ने जमकर उत्पात कोच के अंदर मचाया। डरे सहमे यात्री अपनी अपनी जगह से निकलकर सुरक्षित जगह ढूंढ रहे थे ताकि किसी तरीके से अपनी जान बचा पाए। हालांकि एक आध ने रोकने की कोशिश तो की थी, लेकिन सिरफिरा नहीं माना।
अरे कोई नहीं आएगा, रहने दो तू।
ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता ओम प्रकाश फोन लाइन पर कनेक्ट हो चुके हैं। ओम प्रकाश, सिरफिरे युवक ने ट्रेन में मचाया उत्पात, क्या एक्शन लिया गया और क्या जानकारी?
देखिए, आर पी एफ की टीम को जो दूसरे यात्री थे उन्होंने तत्काल इसको काबू में करके सौंप दिया है। हालांकि ये कोटा से निकलने वाली कोटा श्री गंगानगर ट्रेन के का मामला और निवाई के आसपास का बताया जा रहा है। हालांकि हमारी जो है कोटा आर पी एफ की टीम से भी बातचीत हुई, उनका उन्होंने कहा उनका कहना है कि ये निवाई का आसपास बताया जा रहा है, लेकिन चलती ट्रेन में और ऐसी कोच में इस तरह की वारदात को अंजाम देना निश्चित रूप से जो है रेलवे की सुरक्षा पर भी कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि वहां जो आसपास जो यात्री थे वो सहम गए थे, डर गए थे, क्योंकि बदमाश ने जमकर उत्पात मचाया, तोड़फोड़ की, हंगामा किया, गाली गलौज की और फिल्मी स्टाइल में जिस तरह से तोड़फोड़ की उससे उसके बाद में यात्रियों में जो भय का व्याप्त हो गया। यात्रियों ने जो आर पी एफ जी आर पी को सूचित किया समय रहते।
जी
हालांकि जो है आर पी एफ की टीम पहुंच गई, लेकिन कई बड़े सवाल जो है रेलवे यात्रियों पर।
जी चलिए, जाहिर तौर पर रेल यात्रियों पर कई यहाँ पर उस टाइम पे सुरक्षा पर भी सवाल उठे और ऐसे में अब देखना होगा इस पे क्या एक्शन लिया जाएगा। शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।